प्यारे बच्चों नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत PKT Educational Update चैनल में। और स्टूडेंट प्री बोर्ड परीक्षा जो एमपी गवर्नमेंट की तरफ से हो रही है डीपीआई द्वारा, और ये होम टेक एग्जाम हो रहे हैं ओपन बुक पद्धति से, आपको घर से ही कॉपी में पूरे आंसर लिखकर स्कूल में सबमिट करना है। तो जो सरकारी स्कूल के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं पूरा हल यहाँ पर विज्ञान पेपर का दे रहा हूँ। हालांकि यहाँ पर प्रश्नोत्तर में अथवा में भी है, तो मैंने एक एक सेलेक्ट किया है, आप दूसरे करना चाहें तो अपनी बुक से भी आंसर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर पहले हम सबसे पहले सही विकल्प चुनते हैं, और जो प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट्स हैं या प्राइवेट परीक्षा दे रहे हैं उनके लिए भी ये पेपर कॉपी इम्पॉर्टेंट है, तो वो भी प्रॉपर इसकी तैयारी कर लें। और जो पहली बार चैनल पर आए हैं या जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अभी एग्जाम से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और टॉपिक जो है वो इस चैनल पर आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो यहाँ पर देखें स्टूडेंट, सही विकल्प में पहला वाला आएगा, सेकंड का भी आप पहला वाला तन्यता देखेंगे, फिर ये ग जो है इसका सिनेप्स आएगा, फिर इसके बाद ईस्ट और विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति जनित्र है, यहाँ पर घास बकरी तथा मानव, और फिर वन है। इसके बाद आवर्त सारणी में आवर्त की संख्या सात होती है। जल एक उदासीन ऑक्साइड है, न्यूट्रल ऑक्साइड जिसको बोलते हैं, और धातुएं प्राय उष्मा विद्युत की सुचालक होती हैं। मादा और गर्भस्थ शिशु के बीच जैविक संबंध स्थापित करने वाला ऊतक गर्भनाल कहलाता है। मानव के शरीर में अंडाणु का निर्माण अंडाशय में होता है। परागकोश में परागकण पाए जाते हैं। अनुवांशिक के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल हैं। हालांकि ये सब मॉडल क्वेश्चंस पेपर के ही पूरे दे दिए हैं जो भी ऑब्जेक्टिव हैं इसमें और पेपर है, पर एक बार फिर से मैं यहाँ पर आप लोगों को बता दे रहा हूँ। बाकी सभी कक्षा 10वीं के मॉडल क्वेश्चंस पेपर के हल मैंने अपने चैनल पर बनाए हैं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। और सभी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट भी दिए हैं स्टूडेंट, तो वो आप लोग अच्छे से कर लीजिएगा। किसी तार का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु जो है वो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र से बनते हैं। यहाँ पर आप सही जोड़ी का मिलान भी कर सकते हैं, ये पूरी दी गई है। और कॉपी में कैसे लिखना है, एग्जाम में किस तरह नंबर लाना है, इसके लिए भी मैंने वीडियो बनाया है। mp board में कॉपी कैसे चेक होती है ये भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक देख सकते हैं। एक शब्द में उत्तर देना है। शुद्ध जल का पीएच मान सेवन होता है। दो या दो से अधिक धातुओं के मिश्रण को मिश्र धातु। हरे पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाला जो वर्णक होता है क्लोरोफिल। और फिर निषेचन एक्स वाई गुण सूत्र होगा लिंग निर्धारण करने के लिए। लेंस की क्षमता का जो सूत्र है वो P is equal to one upon F है। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए जो है वो अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। इसके बाद प्रश्नोत्तर स्टार्ट होते हैं, दो नंबर, तीन नंबर और आगे जो भी आपके ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग है, तो वो मैंने यहाँ पर स्टूडेंट्स आप लोगों को लिख दिए हैं। आप एक एक यहाँ पे मैंने चयन किया है, आप चाहें तो इनके आंसर लिख सकते हैं या फिर जो अथवा में उसके भी लिख सकते हैं, परंतु मैंने पूरे ही यहाँ पर ले लिए हैं। आप प्रॉपर जो है वो यहाँ से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ये प्रॉपर आप कॉपी में अच्छे से लिखेंगे क्योंकि प्रैक्टिस भी होना चाहिए आपकी वार्षिक एग्ज़ाम के लिए। और यहाँ पर क्रम थोड़ा सा अलग रहेगा क्योंकि मैंने पूरा कलेक्शन किया है बुक या गाइड से, क्योंकि अभी फ़िलहाल पूरा प्रॉपर लिखने में बहुत टाइम हो जाता है, टाइम आपके पास कम है, आपको कॉपियाँ सबमिट करनी है, तो इसमें आंसर के जो क्रम है प्रश्न का वो अलग रहेगा, पर पूरा मैंने जो आपके पेपर में क्रम दिया उससे मिलाते हुए ही यहाँ पर कलेक्शन रखा है, तो आप प्रॉपर देख सकते हैं। यहाँ दो अंतर पूछे होंगे तो ये छः हैं, आप कोई से भी दो लिख सकते हैं धमनी और शिरा में। और ये सारे जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जो एग्जाम में आ चुके हैं उन्हीं का कलेक्शन है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है प्री बोर्ड का ये पेपर भी उन सभी स्टूडेंट के लिए भी जो अभी सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ते हैं। तो ये किस तरह मानव के बच्चे का लिंग निर्धारण होता है, इसका आंसर भी आप लिखेंगे। परावर्तन के नियम है, ओम का नियम है, और नंबर के हिसाब से आप इसको बढ़ा भी सकते हैं। ओम के नियम में आपको डायग्राम भी बुक में मिल जाएगा, पर फिलहाल इतना भी लिखेंगे तो सही है पूरा। विद्युत विभव किसे कहते हैं उसके बारे में, ओजोन परत क्या है, ये क्षीण हो रही है, इसके बारे में मैंने यहाँ बताया है। केमिकल इक्वेशन बैलेंस करने के लिए दिए तीन है, एक इसमें एक्स्ट्रा है बट जो दी है वो आप लोग लिख लीजिएगा। और फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का जो नियम है वो यहाँ पर दिया गया, तो इस तरह आप चाहें तो डायग्राम भी बना सकते हैं। जीवाश्म ईंधन क्या है इसके बारे में पूछा। इसके बाद इससे हानियाँ क्या हैं, तो वो भी यहाँ आप देख सकते हैं, जीवाश्म ईंधन को जलाने की हानियाँ क्या-क्या हैं। फिर प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में दिया है, जिप्सम से किस तरह बनाया जाता है। और इसके बाद स्टूडेंट ये संरचनात्मक जो फार्मूले हैं वो आपको लिखना है, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane का ये सभी मैंने यहाँ कर दिया, बुक में आपको मिल जाएंगे। इस तरह आपको संरचना भी इनकी बनाना है। इसके बाद जो मानव उत्सर्जन तंत्र है, पाचन तंत्र माफ कीजिएगा, पाचन तंत्र का भी यहाँ पर ये डायग्राम है और ये प्रॉपर बुक्स से देखकर आप लोगों को बनाना, मैंने पहले भी इम्पोर्टेंट लगा के रखा हुआ है अपने इम्पोर्टेंट जो दिए थे। इसके बाद मैथ्स का जो दिया है वो सबसे लास्ट वाला जो क्वेश्चन है, तो इसमें भी बुक का ही मैथ्स है, एग्जाम्पल में आपको मिल जाएगा, पर मैंने यहाँ फ़िलहाल आप लोगों के लिए पूरा कर दिया है। तो इस तरह स्टूडेंट्स ये पूरा पेपर जो विज्ञान का है वो मैंने यहाँ पर हल करके दे दिया। आप लोग अभी कॉपी में कर लीजिए और इनकी अच्छे से तैयारी भी कर लीजिएगा आंसर क्वेश्चंस के साथ, ऑब्जेक्टिव के साथ, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम का टाइम काफ़ी करीब आ गया, तो आप लोग अब प्रॉपर अपनी तैयारी अच्छे से कर लीजिएगा। और जितने इंपॉर्टेंट मैंने दिए हैं मेरे इस चैनल पर, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देखिए और उनकी अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दीजिएगा। चैनल से जुड़े रहिए। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे पुनः निवेदन करूंगा कि सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें ताकि सभी न्यूज़ आप लोगों को मिलती रहे। Thank you, thank you so much.